जी क्वेश्चन पढ़ते हैं। क्वेश्चन हर किसी को क्लियर है, पहले बता दीजिए ताकि मैं ब्राइटनेस एडजस्ट कर पाऊँ। क्वेश्चन क्लियर विजुअल है, नहीं है तो थोड़ा सा चेंज कर देते हैं। अब नाउ बेटर होगा पहले से, ठीक है। क्लियर विजुअल है, अब चेक करिएगा, मैंने थोड़ा सा एडजस्ट कर दिया। मुझे विजुअल क्लियर दिख रहा है लैपटॉप में, अब क्लियर है, ठीक है सर। करते हैं स्टार्ट। कहता है मिस्टर एक्स, देखिए जब कभी भी क्वेश्चन पढ़ेंगे तो आपका माइंड एकदम शार्प होना चाहिए। शार्प से मतलब है कि जो व्यक्ति है उसकी उम्र, क्योंकि टैक्स लाइबिलिटी भी उसके अकॉर्डिंग निकाला जाएगा, तो सारी चीजें आपको क्लियर होना चाहिए। फर्स्ट पॉइंट कहता है कि mister X is a working with ABC limited, यानी सर प्राइवेट कंपनी है। सिंस दिसंबर 2017 पे स्केल, कुछ याद आया ये, यानी ग्रेड सैलरी दे दिया। अब ग्रेड सैलरी आ गया यहाँ पे, एग्जाम में आया वो क्वेश्चन है सर 2009 में। शी गेट्स फॉलोइंग, और मिसेस एक्स है, मैंने मिस्टर पढ़ लिया, उनको कुछ चीजें जो इंफॉर्मेशन दे रखी है, डियरनेस अलाउंसेस, लंच अलाउंसेस और भी ढेर सारा इंफॉर्मेशन देख रहा हूं। और ऐसा क्वेश्चन ना थोड़ा सा ना एज पर मैं देखूं बच्चों का, तो बच्चों को थोड़ा सा अच्छा नहीं लगता ऐसा क्वेश्चन, और मेरा भी पर्सनल ऐसा क्वेश्चन मुझे भी ठीक नहीं लगता। पॉइंट वाले क्वेश्चन थोड़े ज़्यादा ठीक रहते हैं कि पॉइंट पढ़ते गए और करते गए। तो इसमें आपको ध्यान से पढ़ना पड़ेगा, पहली चीज़ ध्यान रखिएगा। तो सबसे पहले हम बेसिक सैलरी निकाल लें। Basic salary sir, basic salary में कहता है इसने ज्वाइन किया था दिसंबर, और हमें जो सैलरी कंप्यूटेशन करना है सर, वो सैलरी कब के लिए कंप्यूटेशन करना है, 21-22, हमारा यही चल रहा है असेसमेंट ईयर 21-22 के लिए यहाँ पे हमें कैलकुलेशन करना है। 21-22 का मतलब हमें जो निकालना है वो 1/4/2020 से लेके 31/3/2021 तक की हमें सारी जानकारी गवर्नमेंट को देनी है, ठीक है ना सर। सैलरी इसका दिसंबर में था, दिसंबर से का, क्या जाएगा, एक साल कब होगा, दिसंबर टू जैन यही रहेगा, नहीं दिसंबर से नवंबर।
दिसंबर से नवंबर वन ईयर होगा। तो सर इसकी सैलरी कितनी थी? चालीस हजार। और ये वाला साल जो है वो साल कौन सा है सर? दिसंबर से नवंबर की हम बात करें तो सत्रह ये अठारह आ गया, ठीक है। फिर अगेन दिसंबर से नवंबर सैलरी में इंक्रीमेंट एक हज़ार होगा, चालीस में एक हज़ार बढ़ जाएगा इकतालीस हज़ार, और ये आ गया उन्नीस। हमें चाहिए बीस और इक्कीस। अगेन दिसंबर से नवंबर सर सैलरी हो गया बयालीस हज़ार, सैलरी हो गया बयालीस हज़ार और जी आ गया ये बीस, लेकिन हमें चाहिए बीस और इक्कीस। अगेन दिसंबर से नवंबर के बीच में रहेगा सैलरी, एक हज़ार अगेन बढ़ जाएगा तो क्या हो जाएगा तिरतालीस हज़ार, ये आ गया इक्कीस, ठीक है। हमें चाहिए एक अप्रैल 2020 से लेके, तो सर एक अप्रैल 2020 तो यहाँ पे आ रहा होगा, कहाँ तक आ रहा है? नवंबर तक। अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त सितंबर अक्टूबर नवंबर, तो देखा जाए सात महीने, तो सात महीने तक हमारी ये सैलरी रही होगी और बाकी के पांच महीने हमारी ये सैलरी रही होगी। पहले फटाफट देख लीजिए, हम बेसिक सैलरी लिख लेते हैं यहाँ पे। सर बेसिक सैलरी रही होगी बयालीस हजार इंटू में सात, आप भी कैलकुलेट कर लीजिएगा, कई बार मेरे से भी एरर होता है। इंटू में सेवन और तिरतालीस फोर्टी थ्री थाउजेंड इंटू में फाइव करिए। जितने बच्चे लाइव में हैं वो भी कैलकुलेट करते रहिएगा। नहीं नहीं टोटल नहीं, हाँ हाँ वो टोटल बताया ना, ये देखो जो सीक्वेंस मैंने निकाला है यहाँ पे, आपने ये भी चेक करना है। बयालीस हजार अप्रैल से लेके एक बार काउंट करो, अप्रैल से नवंबर सात महीने होते हैं, आठ महीने होते हैं। अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त सितंबर अक्टूबर, अच्छा आठ महीने, देखा हो गया गड़बड़। तो सर मैं यही चीज़ तो चेक कर रहा था कि कौन बच्चा देखता है, ध्यान यहाँ होना चाहिए। सर ये आठ महीने होंगे और ये होंगे चार महीने, समझी बात आप? ये आठ महीने, ये चार महीने। एक बच्चे ने टोटल करके ही बता दिया। करते हैं सर, बयालीस हजार गुणा में आठ, तीन छत्तीस, और तिरतालीस हजार इंटू में चार, एक बहत्तर प्लस तीन छत्तीस, ये आ गया सर पाँच लाख आठ हजार, और ये भी आ गया, ठीक है। आगे dearness allowances forming part of salary चौबीस हजार पर एनम, तो सर डीए आ जाएगा चौबीस हजार इंटू में बारह, चौबीस हजार इंटू में, अच्छा पर एनम है तो बारह से मल्टीप्लाई नहीं करना है सर, ये चौबीस हजार ही आ गया, और सारा का सारा रिटायरमेंट बेनिफिट का ही है। लंच अलाउंसेस क्या होगा बताओ, फुल्ली टैक्सेबल कितने हमारे छह हजार per annum, that is six thousand और सिक्स थाउजेंड। कहता है she provide with a car, इसको एक कार मिला 1800 सीसी का, तो हमारा कॉन्सेप्ट था 1600 सीसी, तो 1600 सीसी से ऊपर है। अलॉन्ग विद ड्राइवर, ड्राइवर भी मिला है, ऑफिशियल और प्राइवेट यूज दोनों है। अब सर हम ये देख लेते हैं, विद इफेक्ट फेब 2021 से मिलना चालू हुआ है इसे, यानी सर फेब 21 कब कह रहा है, कौन सा फर्स्ट फेब, सिर्फ फेब पूरा और मार्च पूरा, दो ही महीने कार की फैसिलिटी मिल पाई है, ये भी ध्यान रखना है। She stop getting transport allowancing from that date, और इससे पहले इसे ट्रांसपोर्ट अलाउंसिंग मिला करता था, इस दिन के बाद इसने ट्रांसपोर्ट अलाउंसेस लेने से सर मना कर दिया। बच्चे कह रहे हैं लैग आ रही है वीडियो में, वो शायद विंडो शिफ्ट हो गया था, एक बार दोबारा चेक कर लीजिए, अब ठीक हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी। अब अब देख लीजिए ठीक रहेगा, अब देख लीजिए ठीक हो गया होगा, ठीक है ना, चेक कर लीजिए आप जी। चलिए, तो stop getting allowances that entire open duty of car and driver paid by the employer of the company. She pay 300 per month the employer use the car and driver. बहुत बड़ी कहानी कह दी इसने कार को लेके। मैं सिंपल सीधी सी बात बोलूं, कहता है क्या कि भैया इस एम्प्लॉय को एक गाड़ी मिली और कार को बोला गया भैया घर में भी इस्तेमाल करो और ऑफिस में भी इस्तेमाल करो, ड्राइवर भी दे रहे हैं, और इसको सिर्फ दो महीने के लिए कार मिला है, उससे पहले इसे कार था ही नहीं, तो दो महीने का निकालेंगे, और कार 1600 सीसी से ऊपर जो कि 1800 सीसी का है, और इसके बदले में उससे कुछ पैसे भी रिकवर किए गए जो कि था हमारा तीन सौ रुपये महीने का।
वो हम कर देंगे माइनस। तो हम कार की फैसिलिटी को याद करें तो बताइए क्या होगा कार का। 2400 और दो महीने के लिए मिला तो इंटू में दो, दो भी समझिएगा, मैं डेट के ऊपर हाईलाइट भी कर देता हूं। कहता है कि विद इफेक्ट फ्रॉम फर्स्ट फेब 2021 और हमें 31 मार्च 2021 तक का ही कामकाज बताना है। तो यानी सर फरवरी पूरा ले गया वो और मार्च, तो दो महीने मिले, और साथ के साथ सर 900 ड्राइवर भी जोड़ देते हैं, ड्राइवर का फिक्स रहता है 900, तो ये आ गया सर 4800 और ये आ गया सर 1800, टोटल हो गए इसके 4800 प्लस में 1866। इससे रिकवर जो भी किया उसे कर देंगे लेस रिकवर सर तीन सौ रुपये और गुणा में दो, छह सौ रुपये रिकवर कर लिए गए, और 6000 ओल्ड रिज्यूम हो चाहे न्यू रिज्यूम हो इनके लिए टैक्सेबल हो जाएगा। क्वेश्चन में यह भी कहा गया इसका ट्रांसपोर्ट अलाउंसेस स्टॉप कर दिया गया, लेकिन हमें ट्रांसपोर्ट अलाउंसेस तो पता ही नहीं है अभी तक, जितना मैंने पढ़ा है तो नहीं पता, तो उसके बारे में सोचना ही नहीं है। बच्चे कह रहे हैं सर क्वेश्चन ब्लर हो गया, एक बार आप सेटिंग में जाके एक बार रेजोल्यूशन सेट कर लीजिए मैक्सिमम पे, आपका क्लियर हो जाएगा। बताइए किसी ऐस, कोई ऐसा स्टूडेंट हो जिसको क्लियर दिख रहा हो तो फिर आगे चला जाए। सुमित ओके क्लियर है। चलिए कहता है the company also provide her rent free furnished house in Delhi with first Jan 2021। इसको एक rent free R F A, R F A rent free accommodation दिया गया, लेकिन दिया गया जनवरी 2021 में, तो सर इसे जनवरी, फरवरी और मार्च तीन महीने का इसे बेनिफिट मिलेगा। House taken by the company on lease monthly rent दस हजार, कंपनी ने इस घर का किराया दस हजार रुपए देना स्टार्ट किया। The furnish are owned by the employer, और यहां पे जो फर्निशिंग है ओन्ड बाय द एम्प्लॉयर, कहता है they were brought on first April 2020 अड़तालीस हजार, there written down value आपका तिरतालीस हजार दो सौ। जो भी कहता है कि एक रेंट फ्री फर्निश्ड हाउस दिया गया। फर्निश्ड में क्या होता है सर? फर्नीचर हो सकता है, टीवी हो सकता है, एसी हो सकता है, यही सारी चीजें होगी। यहां पे बताया नहीं कि क्या दिया है हमने, बस बोल दिया फर्निश्ड है जी। और जो फर्निश्ड में खर्चा हुआ है, मालिक ने 2020 में अड़तालीस हजार का खरीदा था, लेकिन डेप्रीशिएशन लग लग के इसने खरीदा। They were brought on first April 2020 and they are written down value 21 में इतने का रह गया था उसका वैल्यू, ठीक है। यानी सर यहां पे घर भी है और घर के साथ साथ और क्या है सर, फर्नीचर वगैरह भी होगा। तो पहले आरएफए निकाल लेते हैं। आरएफए की कैलकुलेशन बड़ी सीधी सी है कि सारे आप कितने महीने के लिए निकालोगे सबसे पहले आरएफए, तीन महीने के लिए। चलिए नेक्स्ट पेज का इस्तेमाल कर लेते हैं आरएफए को निकालने के लिए तीन महीने के लिए। तो सर आरएफए मैं पहले तो यहाँ पे लिख लूँ basic salary. Sir basic salary में देखो यहाँ कितना है, तीन महीने। तीन महीने कौन से? बाद वाले तीन महीने, तो ये वाले तीन महीने होंगे या ऊपर वाले तीन महीने होंगे? नीचे तैतालीस हजार वाले तीन महीने होंगे इसके। तो सर तैतालीस हजार, तो एग्जामिनर देख रहे हो बड़े छोटे छोटे पॉइंट पे अगर आपने ध्यान नहीं रखा तो एकदम गलत हो जाएगा ये। वन ट्वेंटी नाइन थाउजेंड, ठीक है। इसके बाद हम बात करते हैं बेसिक सैलरी के बाद आगे देखा जाए सर और क्या देखते हैं, डीए। सर डीए था चौबीस हजार एनम था, तो डिवाइड बारह और गुणा में तीन कर लेते हैं तो दो हजार आ जाएगा, यानी छह हजार, यही था ना। इसके बाद था हमारा lunch allowance. Lunch allowance sir lunch allowance था छह हजार रुपये पूरे साल का, डिवाइडेड बाय बारह, पाँच सौ रुपये महीने का और तीन महीने का आएगा सर पंद्रह सौ रुपये। इसके बाद और क्या था सर चेक कर लेते हैं। हालाँकि मैंने बोला था आरएफए की कैलकुलेशन सबसे लास्ट में करिएगा क्योंकि शायद बाद में अलाउंसेस मिल जाए तो आपको कटिंग करना पड़ सकता है। पढ़ लेते हैं, कंट्रीब्यूट पीएफ वगैरह में कर रहा है, डिपॉजिट करता है और जगह पे, वो हमारी सारी अलग बातें हैं। तो सर और कोई भी है क्या? कार का ड्राइवर का होगा नहीं, सिर्फ डीए और लंच अलाउंस इतना ही जोड़ा जाएगा तीन महीने की सैलरी में। तीन महीने की सैलरी जोड़ देते हैं, क्या हो रहा है सर वन ट्वेंटी नाइन थाउजेंड, छह हजार रुपए और पंद्रह सौ, that is one thirty six five hundred rupees. ये आ गया सैलरी। लॉ क्या कहता है सर, क्या कहता है आरएफए का रूल? सर आरएफए का रूल बड़ा सीधा साधा है कि अगर मालिक ने घर किराए पे लिया है तो बोला जाएगा एक्चुअल रेंट और 15% percent of salary, 15% percent of salary, salary that is 36,500, whichever is lower will be taxable, exemption नहीं है, लोअर वाला ही टैक्सेबल हो जाएगा। और सर रेंट की अगर आपको दिखाऊं ना तो रेंट साफ साफ बोला था कि दस हजार रुपये महीने के हिसाब से वो देने वाला है, तो रेंट हो गया हमारा कितने, तीस हजार, और फिफ्टीन परसेंट अगर हम इसका निकाल ले तो आ गया बीस हजार चार सौ पचहत्तर। तो आर एफ ए क्या होगा, दोनों में से जो लोअर होगा बीस हजार चार सौ पचहत्तर रुपये। तो सर ये आ गया बीस हजार चार सौ पिछहत्तर प्लस में फर्निश का। सर फर्निश्ड का क्या रूल था? फर्निश्ड, जब कभी भी फर्निश्ड होगा तो उसका हम किस तरीके से निकालेंगे? अगर वो रेंट पे लिया जाता है तो एक्चुअल रेंट ले लिया जाता है, अगर रेंट पे नहीं होता तो टेन परसेंट ऑफ कॉस्ट या फिर डब्ल्यूडीबी, कॉस्ट या डब्ल्यूडीबी बताइए।
हमारे पास दो वैल्यू दिया है। नहीं नहीं, यहाँ पे हमें दो वैल्यू दे रखा है एग्जामिनर ने, ध्यान दीजिएगा। एक कहता है सर ये बचा है हमारे पास, दूसरा कहता है ये है हमारे पास, दोनों वैल्यू आपके सामने है, बताइए कौन सी वैल्यू लिया जाए। Forty eight thousand, forty three, two hundred, ten percent. अब चलो एक एक बच्चे से पूछ लेते हैं, अब मेरा काम स्टार्ट हो गया है। चलिए आप बताओ, सबसे पहले खड़े हो जाइए, ठीक है, जब तक क्वेश्चन ना खत्म हो जाए खड़े रहिएगा। आप बताइए फोर्टी थ्री टू हंड्रेड, आप बताइए। नहीं तो खड़े हो जाइए, नहीं आता था। आप बताओ फोर्टी थ्री थाउजेंड। भाई कमेंट में भी बता देना बच्चे जो भी हैं, देखते हैं कमेंट वाले बच्चे, ऑफलाइन वाले बच्चों को तो अभी निकाल रहे हैं, कुछ बच्चों ने बता भी दिया है। आप बताओ, खड़े हो जाओ, आप बताइए। अब जैसा जरूरी नहीं है जो खड़े हैं वो गलत बता रहे हैं, अभी देख लेंगे। आप बताओ फोर्टी थ्री। अब आप सारे खड़े रहेंगे जब तक के दो घंटे की क्लासेस खत्म नहीं होती। मैंने इसमें साफ-साफ आपको बताया था कॉस्ट प्राइस लिया जाता है। सर कॉस्ट प्राइस, चलिए थोड़ा सा याद दिलाएँ। कॉस्ट प्राइस आरएफए इसी पे किया है क्या? ये लीजिए। <coughs> ये देखिए, अगर आप कोई भी सामान इस्तेमाल करेंगे किसी भी कंपनी का, लैपटॉप कंप्यूटर यूज करते हैं नहीं टैक्सेबल होगा, कार को छोड़ दीजिए, बाकी other assets, movable assets other than laptop computer, तो दस परसेंट पर एनम किसका सर? तो एक्चुअल कॉस्ट कौन सा है? अब मेरे वाले क्वेश्चन में आप देख के बताइएगा एक्चुअल कॉस्ट क्या है सर। कहाँ गया क्वेश्चन? आ जाओ आ जाओ, ये रहा सर। एक्चुअल कॉस्ट क्या है क्वेश्चन में? फोर्टी थ्री टू हंड्रेड या फोर्टी एट? फोर्टी एट। आप बैठ जाइए, अभी अभी बाहर निकालेंगे थोड़ी देर। तो फोर्टी एट, तो सर यहाँ पे लेंगे हम फोर्टी एट का टेन परसेंट यानी फोर्टी एट हंड्रेड रुपीज। तो सर बीस हजार चार सौ पिछहत्तर प्लस में फोर्टी एट हंड्रेड, सर ये आ गया हमारा पच्चीस दो सौ पिछहत्तर, पच्चीस हजार दो सौ पिछहत्तर। ठीक है, आगे देखते हैं आगे क्या हमारा कहता है क्वेश्चन। कहता है मिस्टर एक्स कंट्रीब्यूट पंद्रह पंद्रह परसेंट ऑफ सैलरी, हर सैलरी का बेसिक प्लस डियरनेस अलाउंसेस का, ऑब्वियसली बात है मिसेस एक्स कर रही है यानी उसका सेल्फ कंट्रीब्यूशन है। रिकॉग्नाइज प्रोविडेंट फंड में which employer make matching contribution. Sir यहाँ पे मैचिंग कंट्रीब्यूशन बोला जाता है, मैचिंग कंट्रीब्यूशन का मतलब होता है सेम, यानी एम्प्लॉयर ने भी 15% कंट्रीब्यूट किया है और एम्प्लॉय ने भी कंट्रीब्यूट किया है। सर 15% कितना होगा? सैलरी प्लस में डीए, और सैलरी प्लस में डीए हमारा ये रहा सामने। तो अगर हम यहाँ पे निकालते हैं, लाइव क्लास में काफी बच्चों का सही जवाब था चार हजार, नहीं फोर्टी एट हंड्रेड। चलिए सर बात करते हैं हम सैलरी किसके लिए, आरपीएफ के लिए। आरपीएफ के लिए सैलरी सर 12% निकालना होगा। सैलरी में क्या होगा सर, बेसिक सैलरी प्लस में डीए, और डीए फुल्ली रिटायरमेंट बेनिफिट वाला ही दे रखा है। तो बेसिक अगर काउंट कर ले तो पाँच लाख आठ हजार, पाँच लाख आठ हजार और प्लस में डीए चौबीस हजार। तो सर ये हमारा जो सैलरी निकल के आ जाता है इसके लिए, इतना आसान क्वेश्चन पंद्रह नंबर में पूछा गया है ना, काफी बच्चे छोड़ के आए थे इस क्वेश्चन को, मतलब कि गलती करके आए थे। गलती कहाँ, छोटे छोटे जगह गलती। पांच लाख बत्तीस हजार, पांच लाख बत्तीस हजार रुपए सर इसका क्या आ गया हमारा सैलरी का पार्ट। इसका ट्वेल्व परसेंट एग्जेम्प्ट होता है और उसने कहा कि भैया हमें पंद्रह परसेंट कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, तो इसका मतलब मैं सिर्फ लिख सकता हूं यहाँ पे बड़े साधारण शब्दों में अगर मैं बोलूं तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूं सर, क्या लिख सकते हो आप, थ्री परसेंट, सिर्फ थ्री परसेंट ही टैक्सेबल कर सकते हैं, थ्री परसेंट ओनली। तो आरपीएफ जिसको समझ में ना आए वो पूछ लेना, आरपीएफ हो जाएगा हमारा थ्री परसेंट टैक्सेबल किसका, तिरपन फाइव थाउजेंड थर्टी टू थाउजेंड का, फाइव लाख थर्टी टू थाउजेंड का थ्री परसेंट, क्योंकि पंद्रह तो भैया बहुत ज़्यादा हो गया, तो पंद्रह नौ सौ साठ रुपये और पंद्रह। लेकिन एक बात ध्यान रखना होगा, इसका फिफ्टीन परसेंट कंट्रीब्यूशन एम्प्लॉयर ने भी किया, एम्प्लॉय ने। एम्प्लॉयर वाली बात तो आ गई, अब एम्प्लॉय वाली बात हमें याद रखना चाहिए। अब बताइए एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन कहाँ जाएगा? हाँ पीएफ का ही पूछ रहा हूँ, पीएफ में एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन का क्या करते हैं? लाइव क्लास वाले भी सारे बच्चे बताइए फटाफट।
जल्दी बताइए, टाइम नहीं है, जल्दी जल्दी क्वेश्चन करना है आज तो। नहीं पता, आप भी खड़े हो जाइए, खड़े हो जाइए, खड़े हो जाइए, खड़े। अभी पूछेंगे, मौका देंगे। तो सर बच्चों ने जवाब दे दिया लाइव क्लास में जितने बच्चे हैं। सुमित कहता है सर मुझे समझ नहीं आया, अभी बता देंगे अगर नई क्लास है। बाकी सभी बच्चों ने बोल दिया सर एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन एटीसी में काम, और देखो compute the net income and tax liability. Sir जब कभी भी टोटल इनकम पूछ ले, नेट इनकम पूछ ले, तो डिडक्शन का रोल होगा ही होगा वहां पे। तो डिडक्शन चाहिए तो हम अभी से डिडक्शन क्यों ना एटीसी का इकट्ठा करते जाएं। तो इसका पंद्रह परसेंट हमारा आएगा फाइव थर्टी टू थाउजेंड का फिफ्टीन परसेंट, तो ये आ जाएगा seventy nine, seventy nine eight hundred rupees. ये हो गया हमारा डिडक्शन। सर किसका डिडक्शन है ये? एटीसी का। जब हम कंप्यूटेशन ऑफ टैक्स लाइबिलिटी और टोटल इनकम निकालेंगे तब। आगे चलते हैं sir. Deposit thirty thousand with L I C maintenance her dependent sister, ध्यान दीजिएगा, मेंटेनेंस हर डिपेंडेंट सिस्टर, वो इसकी सिस्टर लाचार है, उसी के ऊपर आश्रित है, who suffering from disability more than eighty percent, वो सफरिंग है एटी परसेंट से ज्यादा उसका बीमारी है, डिसेबिलिटी है, ध्यान से देखिएगा। She also, she also deposit thirty thousand with L I C maintenance of her sister, उसने उसके नाम का एल आई सी कर दिया, dependent sister who is suffering from the disability more than eighty percent, more than eighty percent. अब आगे बात अलग करते हैं। अब आ, आप मुझे बताइए, उसने सबसे पहले हम बात करें अपने सिस्टर के नाम पे एक एल आई सी ले लिया है, एल आई सी लिया है, ध्यान रखिएगा, और उसकी डिसेबिलिटी भी दे रखा है। डिसेबिलिटी एग्जामिनर ने जानबूझ के डाला है सर, डिसेबिलिटी क्यों डाला है बता सकता है कोई? अब यहाँ पे एक डिडक्शन एक्टिव होता है, एलआईसी तो हमारा एटीसी के अंदर कवर्ड होता है, लेकिन any kind of expenditure done for the disability his family member, जो कि 80 अब था 40 से, आपको क्राइटेरिया याद होना चाहिए क्या था डिडक्शन वाले में, कहां से कहां तक क्राइटेरिया था हमारा, कि अगर हमारा 40% से अबव रहेगा यानी 40% तक, तो वहां पे 75 था, और यहाँ पे आ जाता है हमारा 120, यानी 80 डबल डी में, 80 डबल डी के अंदर 125,000 रुपीस का एक फिक्स डिडक्शन हमें अलाउड किया गया है। इररिस्पेक्ट तो कितना भाई डिपॉजिट कर रहे हैं, इसने बोला हमने कराया 30,000, देखो कितना फायदा मिला, उसने डिपॉजिट किया 30,000, बट डिडक्शन कितना मिल गया उसे 125। कहां पे 80 डबल, 80 डबल डी था, 80 वहां पे बोला था एनी काइंड ऑफ एक्सपेंस, किसी भी प्रकार का खर्चा करते हैं अगर आप ऐसे सिचुएशन में तो आपको वहां पे डिडक्शन मिल जाएगा। तो यहाँ पे एटी डबल डी का डिडक्शन मिल जाएगा। मैंने अभी eighty double D D B नहीं कराया ना, मैंने नहीं कराया, वो एटी यू के साथ होगा, ठीक है। तो सर वो डिडक्शन वाली बात है। Minor son get gift, minor son को, इसके एक बच्चा था जो कि माइनर यानी 18 साल से कम उम्र का था, उसे बारह हजार आठ सौ पच्चीस रुपए का गिफ्ट मिला था हिज रिलेटिव से ऑन हिज बर्थडे, और एंड इकसठ हजार आठ सौ पच्चीस रुपए का उसके फ्रेंड से मिला था। तो ये कहानी बिल्कुल अदर सोर्स का है जो कि मैंने नहीं पढ़ाया है, लेकिन मैं क्वेश्चन में जो चीजें नहीं पढ़ाया ना मैं उसको बता दूंगा, जैसे जैसे चैप्टर आएगा तो कोऑर्डिनेट कर लेंगे, ठीक है। तो ये क्लबिंग ऑफ इनकम का पार्ट है सर। क्लबिंग ऑफ इनकम में बोला जाता है कुछ पार्ट क्लबिंग ऑफ इनकम का भी है, अदर सोर्स का भी है। पहले clubbing of income other source की बात कर लेते हैं। कहते हैं गिफ्ट, अगर पचास हजार रुपए से आप कम का गिफ्ट रिसीव करते हो तो फुल्ली एग्जेम्प्ट होता है, लेकिन अगर आप गिफ्ट रिलेटिव से रिसीव करते हो तो कितने मर्जी का रिसीव करो फुल्ली एग्जेम्प्ट हो जाता है। अगर पचास हजार से ऊपर का गिफ्ट रिसीव करोगे तो फुल्ली टैक्सेबल हो जाएगा, वो नॉन रिलेटिव का केस है। तो सर यहां पे इसने गिफ्ट रिसीव किया है पचास हजार से कम रिलेटिव से, ये तो हो जाएगा एग्जेम्प्ट, और जो इसने नॉन रिलेटिव से किया है ये हो जाएगा हमारा टैक्सेबल। तो ये तो बात हो गई सर गिफ्ट की। आगे की बात करते हैं सर, टैक्सेबल किसमें होगा? इसके पेरेंट्स में इसके इनकम जोड़ दिया जाएगा, क्योंकि बच्चा माइनर है, उसका पैन कार्ड अभी फिलहाल बना नहीं होगा, तो वो कैसे देगा टैक्स? टैक्स कौन देगा? उसका पेरेंट्स। उसके पेरेंट्स में किसमें जोड़ा जाता जाता है? जिसकी इनकम ज्यादा होती है उसमें जोड़ दिया जाता है, सब्जेक्ट टू पंद्रह सौ रुपए डिडक्शन दे के फिर जोड़ा जाता है। ये तो मैंने इसकी बात करी, अभी मैं टोटल करके दिखाऊंगा। बाकी हमारा सैलरी वाला पार्ट ऊपर ऊपर तक था जितना हमने कर लिया। चलिए हम निकाल लेते हैं यहाँ पे क्या, gross total salary. Sir gross total salary निकालते हैं, दोनों जगह एक ही आने वाला है, कोई फर्क नहीं रहेगा हमारा। 58, 52, 35, 58, 52, 35 लेस कर देंगे सर सिर्फ और सिर्फ स्टैंडर्ड डिडक्शन। स्टैंडर्ड डिडक्शन कहां पे दिया जाता है बताइए? 16 रोमन में 1 और ए स्मॉल में, ठीक है। कितने रुपए दिए जाएंगे? पचास हजार। और न्यू रिजिम के अंदर सर अलाउड नहीं है। माइनस पचास हजार, सैलरी से इनकम हो गई पाँच लाख पैंतीस हजार दो सौ पैंतीस, पाँच लाख पैंतीस हजार दो सौ पैंतीस, और यहाँ पाँच लाख पिचासी हजार दो सौ पैंतीस रहेगी। चलिए इसके टैक्सेबल इनकम की तरफ चलते हैं आगे हम।
यहाँ पे निकाल लेते हैं इसका टैक्सेबल इनकम। हालांकि क्वेश्चन ने बोला है टैक्स लाइबिलिटी ऑल्सो कैलकुलेट, आपको टैक्स लाइबिलिटी भी निकालना है। तो पहले सबसे पहले टोटल इनकम निकाल लेते हैं। तो total income of Mrs X, sir total income of Mrs X का निकाल लिया जाए, क्या आएगा? सबसे पहले आएगा income from salary, income from salary. यहाँ भी चलो ओल्ड न्यू के हिसाब से ले लेंगे, ये रख लेंगे इधर ओल्ड और दूसरी साइड रख लेंगे न्यू। ये ओल्ड ये new. Sir income from salary, old वाले का केस में सैलरी है हमारा पाँच पैंतीस दो सौ पैंतीस, five thirty two, five thirty five two, हाँ five thirty five two thirty five, five thirty five two thirty five, five thirty five two, five eighty five thirty five, ठीक है, ये था सैलरी। अब आगे आ जाते हैं income from other source, income from other source, other source के अंदर इसका था गिफ्ट, तो गिफ्ट हमारा कुछ वाला तो एग्जेम्प्ट हो जाता है, कुछ पार्ट वाला, यानी gift from, from relative, relative वाला तो हो जाएगा सर एग्जेम्प्ट, और फ्रॉम फ्रेंड, फ्रेंड वाला पूरा अमाउंट टैक्सेबल हो जाएगा। देख लेते हैं सर अमाउंट कितने का है। सर अमाउंट है यहाँ पे इकसठ हजार आठ सौ पच्चीस रुपये, इकसठ हजार आठ सौ पच्चीस लेस एग्जेम्प्ट। कहता है कि भैया पंद्रह सौ रुपये एग्जेम्प्ट हो जाएगा।
पंद्रह सौ रुपये एग्जेम्प्ट हो जाएगा। ये पंद्रह सौ वाली बात मैंने अभी नहीं समझाया है। कभी भी बच्चे, क्योंकि ये देखो मिसेस एक्स की इनकम नहीं है, आप ध्यान से देखो तो उसके बेटे की इनकम है, तो बेटे की इनकम पे वो टैक्स नहीं दे रहे, तो जब कभी भी ये इनकम बच्चे की इनकम को क्लब किया जाता है, जोड़ा जाता है किसी भी माता या पिता के इनकम में, तो पंद्रह सौ रुपये पहले हम माइनस करते हैं और फिर हम उसमें ऐड कर देते हैं। तो ये बातें मैंने बता दी है, ये चीज़ें मैंने आपको पहले सिखाया नहीं है, इसलिए मैंने सिर्फ और सिर्फ ये बातें आपको जस्ट मैंने बता दिया है। और ये पंद्रह सौ रुपये क्योंकि हमारा सेक्शन टेन का डिडक्शन होता है, दस बत्तीस का डिडक्शन होता है ये, तो इसलिए हमें इस न्यू रिजिम में अलाउड नहीं है, सिर्फ ओल्ड रिजिम में ही ये मिल पाएगा। इकसठ आठ सौ पच्चीस, इकसठ आठ सौ पच्चीस। कुछ बच्चे कह रहे थे सर टेबल टेबल मैंने डलवा दिया है, साठ तीन सौ पच्चीस और इकसठ आठ सौ पच्चीस। सर यहाँ डिडक्शन नहीं मिलेगा, टोटल इनकम आ जाएगा। सर टोटल इनकम पाँच पैंतीस, पाँच पिचासी, दो सौ पैंतीस, ये आ जाएगा six forty five, six forty five, थोड़ा बड़ा करना पड़ेगा सर, ये आ गया six forty five, five sixty. और इसका देख लेते हैं फाइव फाइव सिक्सटी। अब यहाँ पे मिलता है लेस डिडक्शन। सर डिडक्शन दो है, एक एटी सी का है और एटी डबल डी का है। न्यू रिजिम में दोनों में से कोई भी एलिजिबल नहीं होता। न्यू रिजिम बोलता है सिर्फ हम एक ही डिडक्शन देंगे, एक और है जिसका मैं डिस्कस नहीं कर रहा, एटी जो हमने देखा है सी सी डी टू का देंगे, बाकी का नहीं देंगे हम। तो सर एटी सी के अंदर डिडक्शन अगर आप देखोगे तो पीएफ वाले पैसे का मैंने अलग कर दिया था seventy nine eight hundred, seventy nine eight hundred और यहाँ पे एक लाख पच्चीस हज़ार, दैट्स इट, यहाँ पे डिडक्शन नहीं मिलेगा। तो आप देख रहे होंगे नए वाले में काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा मिल जाता है पुराने वाले में। और एक लाख पच्चीस हज़ार, तो सर इसकी इनकम आ गई तीन सत्तर, थ्री सेवेंटी सेवन सिक्सटी और इसके six forty five five sixty. तो अगर टैक्स लाइबिलिटी भी बोला है क्वेश्चन में तो इसका तो अपेरेंटली दिख रहा है कि ओल्ड रिजिम का अगर क्वेश्चन पूछा जाए तो क्या हो जाएगा डायरेक्टली जीरो। क्यों हो जाएगा जीरो सर? पाँच लाख रुपए तक तो एटी सेवन ए का रिबेट लेकर जीरो कर लेते हैं और न्यू वाले में टैक्सेबल हो जाएगा। तो चलिए टैक्स लाइबिलिटी भी फटाफट से यहीं पे निकाल लिया जाए।
Tax liability sir, tax liability के अंदर दो पार्ट कर देते हैं, ओल्ड और न्यू दोनों। टैक्स लाइबिलिटी में ओल्ड और न्यू दोनों, यहाँ ओल्ड के लिए, यहाँ न्यू के लिए। ओल्ड वाले का इनकम 370 है, 370, 760। न्यू वाले का 64 5560। Sir up to 250 0। Next old वाले का देखा जाए तो नेक्स्ट बचा कितना, 250 माइनस कर दे तो नेक्स्ट बचा 120, 760 का सीधा 5% जो कि 60 38 आता है। नए वाले के अंदर नेक्स्ट क्या बचेगा सर, नेक्स्ट बचेगा नए वाले के अंदर 250 और ये आ जाएगा 12,500। नए वाले में ही नेक्स्ट जो बैलेंस बच गया 164, सॉरी हाँ नहीं 145 बचेगा ना नए वाले का बैलेंस, 145 560 का कितने परसेंट, 145 560 कितने परसेंट, 10%। तो आ गया हमारा 14556, ठीक है। तो चलिए सर टोटल कर लेते हैं। यहाँ पे बन गया 6038 और यहाँ आ गया बारह पाँच सौ चौदह पाँच पाँच छः, ये आ गया हमारा सत्ताईस जीरो छप्पन लेस एटी सेवन ए। सर यहाँ पे पूरा एटी सेवन ए मिल जाएगा और यहाँ पे नहीं मिलेगा। सर यहाँ पे आ गया जीरो, यहाँ पे सत्ताईस जीरो फिफ्टी सिक्स ऐड कर देंगे सेस। सर सेस चार परसेंट ऐड करिए तो चार परसेंट ऐड कर देंगे तो one zero eight two, sir one zero eight two add करके आ जाएगा अट्ठाईस एक सौ अड़तीस रुपये समथिंग आ रहा हुआ। इसको राउंड फिगर करा जाता है टू एट्टी एट ए में और टू एट्टी एट बी में। इनकम को किया जाता है टू एट्टी एट ए में और टैक्स लाइबिलिटी को किया जाता है टू एट्टी एट बी में। सर टेन के मल्टीपल में किया जाता है, जैसे अट्ठाईस हजार एक सौ अड़तीस रुपए है तो हमें अट्ठाईस हजार एक सौ चालीस रुपए सरकार को टैक्स देना होगा, ना कि एक सौ अड़तीस। सर चालीस क्यों? क्योंकि टू एट्टी एट बी का रूल कहता है कि दस के मल्टीपल में टैक्स जमा करवाओ तो सही रहेगा आपका। समझ में आई बात आपको? सर ये आ गया हमारा पूरा पूरा पंद्रह सौ। देखो रूल में लिखा हुआ है पंद्रह सौ रुपये कुछ बच्चे पूछ रहे हैं सर कैसे आया, तो फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ लिखा हुआ है सारा का सारा रूल में। पाँच एक बार एक छोटा सा एरर है इसमें, बच्चे कह रहे हैं सर एक गलती रह गई। देखो एक छोटा सा एरर रह गया जिसके वजह से कितने कैलकुलेशन, ध्यान देना। हमने क्या करा यहाँ पे, ध्यान दीजिएगा, हमने फर्नीचर ले लिया यहाँ पे पर एनम था ना दस परसेंट, लेकिन इसको ये कितना मिलेगा थ्री मंथ का। तो एक बार ये करेक्ट करिएगा आप, डिवाइडेड बाय ट्वेल्व इंटू में थ्री, बारह सौ रुपये ये आएगा हमारा बारह सौ। छोटा सा चेंजेस है सर, ये आएगा इक्कीस छः सौ पचहत्तर। पाँच इक्यासी, बस ये आप करेक्ट कर लीजिएगा, आगे तक हो जाएगा करेक्ट या मैं करके दिखा दूं, कर लोगे करेक्ट आगे तक इसको? क्या आ जाएगा और यही चीज पाँच इकतीस, ये आ गया। अभी बता देते हैं ट्वेल्व परसेंट क्यों लिया है। देखिए इसके बाद का कैलकुलेशन आप कर सकते हो, कहाँ करेक्शन रहेगा, तो टैक्स लाइबिलिटी भी नया निकल जाएगा आपका।